नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों कभी कभी हमारे साथ ऐसा होता है कि हम अपने आईफोन्स को यूज़ नहीं कर पाते हैं इनमें से किसी भी वजह से। आप अपने Apple ID का पासवर्ड भूल गए हैं, आप अपने iPhone का Passcode भूल गए हैं, आपका Apple ID disable हो गया है या फिर आपका फ़ोन डिसेबल हो गया है गलत Passcode डालने की वजह से। आपके फ़ोन का स्क्रीन डैमेज हो गया है जिसकी वजह से आप अपने फ़ोन को अनलॉक नहीं कर पा रहे हैं। आप अपने फ़ोन में Screen Time या फिर Find My Services को ऑफ करना चाहते हैं पर आप पासवर्ड भूल गए हैं उनको ऑफ करने के लिए, या फिर आप MDM Screen यानी कि मोबाइल डिवाइस मैनेजमेंट स्क्रीन पर स्टक हो गए हैं और उसे Bypass करना चाहते हैं। अगर आप इनमें से किसी भी प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं तो इस वीडियो में मैं आपको इन सभी प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन के बारे में बताऊंगा। मेरा नाम है सिद्धार्थ और आप देख रहे हैं TechnoAddictsIndia. दोस्तों, हम Tenorshare के 4uKey screen passcode unlocker software की मदद से बड़ी आसानी से इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं। Tenorshare के 4uKey screen passcode unlocker से आप अपने iPhone के 4 डिजिट या 6 डिजिट पासवर्ड को रिमूव कर सकते हैं। इसके अलावा आप अपने iPhone, iPad और आईपॉड टच से स्क्रीन आईडी और फेस आईडी को भी रिमूव कर सकते हैं। आप अपने iPhone के Screen Time Passcode को भी यहाँ पर रिमूव कर सकते हैं इस Software की मदद से। इसके अलावा आप अपने Apple ID को भी अपने डिवाइसेस से बिना पासवर्ड के रिमूव कर सकते हैं और आप MDM Screen को भी यहाँ पर Bypass कर सकते हैं और MDM प्रोफाइल को भी अपने iPhone से रिमूव कर सकते हैं। आप इस Software की मदद से अपने Disabled iPhone, आईपॉड या फिर आईपैड को बिना iTunes या icloud के ठीक कर सकते हैं। और ये Software दोस्तों iOS16 और iPadOS 16 दोनों के साथ कंपैटिबल है और आप इसे लेटेस्ट iPhone 14 सीरीज फ़ोन पर भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए देखते हैं कि ये Software कैसे काम करता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा ये iPhone 13 Pro Max यहाँ पर डिसेबल हो गया है गलत Passcode डालने की वजह से। अब हम इस Software की मदद से अपने इस फ़ोन को ठीक करेंगे। इस Software को आप नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। जब आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वेब पेज ओपन होगा। अब आप यहाँ से इस डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इस Software को अपने सिस्टम पर डाउनलोड कर लें और इसको इंस्टॉल कर लें। जब आपका Software इंस्टॉल हो जाएगा तो इसको ओपन कर लें। जब आप इस Software को अपने कंप्यूटर पे ओपन करेंगे तो आपके सामने ये स्क्रीन ओपन होगा, जिसमें आपको ये सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे: unlock iOS screen, unlock Apple ID, remove screen time passcode और Bypass MDM। अब सबसे पहले हम अपने इस Disabled iPhone को अपने कंप्यूटर के साथ कनेक्ट कर लेंगे। अपने फ़ोन को अपने कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करने के बाद हम यहाँ पर अपने कंप्यूटर में इस अनलॉक iOS स्क्रीन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर स्टार्ट वाले ऑप्शन के ऊपर प्रेस कर देंगे। अब आपको ये स्क्रीन देखने को मिलेगा अनलॉक iOS स्क्रीन का, जिसमें यहाँ पर मेंशन किया गया है कि 4uKey will remove the lock screen without passcode, touch ID और फेस आईडी। इसके अलावा यहाँ पर हमें एक और वार्निंग देखने को मिल रही है कि removing the screen lock will erase all data on the device after the removal is successful. You can use the backup to restore the device. तो यहाँ पर जब आप इस प्रोसेस को कंप्लीट करेंगे तो आपका फ़ोन का सारा डेटा इरेज हो जाएगा। तो अगर आपके पास अपने फ़ोन का डेटा बैकअप है तो आप उस डेटा बैकअप से अपने फ़ोन को रिस्टोर कर पाएंगे इस प्रोसेस के बाद।
लेकिन अगर आपने अपने फ़ोन का डेटा बैकअप नहीं लिया है तो इस प्रोसेस से आपके फ़ोन का सारा डेटा यहाँ पर चला जाएगा। यहाँ पर अब हम इस नेक्स्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे। अब हमें यहाँ पर ये ऑप्शन देखने को मिल रहा है नो डिवाइस सिलेक्टेड का। यहाँ से हमें अपने उस मॉडल को सिलेक्ट करना पड़ेगा जो हमारे आईफोन का मॉडल है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर iPhone 8 एंड अबव का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, iPhone 7 7 प्लस का देखने को मिल रहा है और अदर डिवाइसेस का देखने को मिल रहा है। हमारा आईफोन यहाँ पर iPhone 13 Pro Max है तो हम यहाँ पर iPhone 8 एंड अबव वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे। अब हमें अपने इस फ़ोन को यहाँ पर रिकवरी मोड में डालना होगा। रिकवरी मोड में डालने के लिए हमें अपने फ़ोन में पहले इस वॉल्यूम अप की को प्रेस करना होगा और उसके बाद यहाँ पर वॉल्यूम डाउन की को प्रेस करना होगा और उसके बाद हमें यहाँ पर इस पावर बटन को प्रेस करके रखना होगा। अब हमें यहाँ पर इस पावर बटन को तब तक प्रेस रख, करके रखना होगा जब तक यहाँ पर हमें ये एप्पल का लोगो देखने को नहीं मिलता। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमें इस तरीके का ये मैसेज देखने को मिल रहा है। इस मैसेज के बाद हम यहाँ पर अपने पावर बटन को छोड़ देंगे। अब हमारा फ़ोन यहाँ पर रिकवरी मोड में आ गया है और अब आप यहाँ पर हमारे कंप्यूटर की स्क्रीन पे देख सकते हैं कि हमें यहाँ पर ये मैसेज देखने को मिल रहा है अलाउ एक्सेसरी टू कनेक्ट का। यहाँ पर आप इस अलाउ वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर दीजिए। यहाँ पर अब आपको सॉफ्टवेयर में ये स्क्रीन देखने को मिलेगा डाउनलोड द मैचिंग फर्मवेयर. अब यहाँ पर हमारे आईफोन का मैचिंग फर्मवेयर वर्जन डाउनलोड होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वर्जन के सामने यहाँ पर मेंशन्ड है 16.1। तो यहाँ पर अब हमारा सॉफ्टवेयर 16.1 सॉफ्टवेयर को यहाँ पर डाउनलोड करेगा। तो इस डाउनलोड प्रोसेस को स्टार्ट करने के लिए हम यहाँ पर इस डाउनलोड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर हमारा ये फर्मवेयर डाउनलोड हो रहा है हमारे कंप्यूटर पर। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे आईफोन का लेटेस्ट फर्मवेयर यहाँ पर डाउनलोड हो गया है। अब हम यहाँ पर स्टार्ट रिमूव वाले बटन के ऊपर प्रेस करके आगे का प्रोसेस स्टार्ट कर सकते हैं। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें ये स्क्रीन देखने को मिल रहा है रिमूविंग द लॉक स्क्रीन का। तो अब यहाँ पर लॉक स्क्रीन को रिमूव करने का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। यहाँ पर आप अब देख सकते हैं कि हमारा आईफोन रिकवरी मोड से बाहर आ गया है और यहाँ पर अब सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे आईफोन का स्क्रीन लॉक सक्सेसफुली रिमूव हो गया है। अब यहाँ पर हम अब इस डन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा आईफोन यहाँ पर रीस्टार्ट हो गया है। अब आप यहाँ पर अपने इस आईफोन को दोबारा से सेटअप करके आसानी से यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने पहले से ही अपने फ़ोन का डेटा बैकअप icloud पे या पीसी या Mac पे लिया हुआ है तो आप इन दोनों में से किसी भी ऑप्शन को चूज करके वहां से रिस्टोर कर सकते हैं अपने पुराने डेटा को। लेकिन अगर आपने अपने फ़ोन का डेटा बैकअप नहीं लिया है तो आप यहाँ पर इस don't transfer apps और डेटा वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके अपने फ़ोन का सेटअप कंटिन्यू कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप Tenorshare के 4uKey स्क्रीन पासकोड अनलॉकर की मदद से अपने फ़ोन को अनलॉक या फिर डिसेबल्ड आईफोन को इनेबल कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो यूजफुल लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों और परिवार के लोगों के साथ शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे जब भी हमारा कोई नया वीडियो आए तो आपको उसकी जानकारी मिल सके। धन्यवाद।